नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Hindipedia में एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। आइए आज की प्रश्नोत्तरी में रामचरितमानस के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ आगे चलते हैं। आज ऐसे प्रश्नों का संकलन लेकर आए हैं जो परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। एक प्रश्न या दो प्रश्न तुलसीदास से संबंधित, उनके ग्रंथों से संबंधित जरूर पूछा जाता है। राम काव्य की जब बात करते हैं, तुलसीदास पीछे नहीं रहते हैं। तुलसीदास बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आज की प्रश्नोत्तरी में प्रमुखतया तुलसीदास से संबंधित समस्त प्रश्नों को पढ़ेंगे। आइए राम काव्य धारा के कुछ तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों में से तुलसीदास से संबंधित प्रमुख प्रश्नों पर चलते हैं। पहला प्रश्न है, रामचरितमानस का काव्य रूप है महाकाव्य, खंड काव्य, प्रबंध काव्य, मुक्तक काव्य। तो यहाँ पर आप सभी देख पा रहे हैं चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें से रामचरितमानस के काव्य रूप पूछे गए हैं। तो काव्य रूप क्या है रामचरितमानस का? तो महाकाव्य। जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे। महाकाव्य काव्य रूप क्या है? महाकाव्य है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलेंगे। आज का अगला प्रश्न जो होगा, रामचरितमानस की भाषा मानी गई है। अब रामचरितमानस की भाषा जो यहाँ पूछी जा रही है, भाषा के बारे में हमें बताना है। तो रामचरितमानस की जो आज की भाषा आप देख पा रहे हैं क्या होगी? ब्रज, भोजपुरी, अवधी, राजस्थानी। तो यहाँ हम आपसे बात करेंगे कि अवधी भाषा तो है, लेकिन अवधी के साथ साथ वैश्वाणी अवधी कही जाती है। वैश्वाणी अवधी अर्थात शुद्ध अवधी रूप लिया गया है। रामचरितमानस में वैष्णव अवधी का प्रयोग किया गया है। इसी तरह से आपका विकल्प स सही है। अगला प्रश्न जो आपके सामने है, मानस में श्रृंगार के रूप किस रूप का वर्णन किया गया है? श्रृंगार का जो वर्णन है वह श्रृंगार के किस रूप का वर्णन है? विप्रलंभ श्रृंगार, स्थूल श्रृंगार, गार्हस्थिक श्रृंगार, अलौकिक श्रृंगार। तो रामचरितमानस में जो सही है श्रृंगार का रूप जो है वह है गार्हस्थिक श्रृंगार, गार्हस्थिक श्रृंगार। इस तरह से विकल्प आपका तीन सही है, स विकल्प सही है। अगला प्रश्न है, रामचरित मानस शीर्षक में मानस शब्द अव्यंजना करता है। यहाँ पर शीर्षक में पूछा गया है, मानस शब्द किसका प्रतिनिधि करता है, किसका प्रतिनिधि रूप है। तो मानस शब्द जो प्रतिनिधि रूप है, किस बात का प्रतिनिधि रूप है, इसके बारे में बात की जा रही है। हृदय की, व्यक्तित्व की, मस्तिष्क की, चिंतन की। तो रामचरित मानस में जो रूप पूछा गया है वह है रामचरित मानस शीर्षक में मानस शब्द का अर्थ है हृदय। मानस शब्द का अर्थ लिया गया है हृदय, हृदय की। तो सही विकल्प आ आपका सही होगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आज का है, तुलसीकृत वह कौन सा ग्रंथ है जो उन्होंने गंभीर बीमारी से मुक्त्यार्थ रचा था, गंभीर बीमारी से मुक्त होने के लिए रचा था? वह कौन सा ग्रंथ है? तुलसीकृत वह कौन सा ग्रंथ है जो गंभीर बीमारी से बचने के लिए लिखा? विनय पत्रिका, रामलला नहछु, दोहावली, हनुमान बाहुक। तो यहाँ पर आप स्पष्ट है कि वह रचना है हनुमान बाहुक। इसी तरह से अगला प्रश्न है, तुलसीदास को किसने हिंदी का सर्वश्रेष्ठ कवि घोषित किया है? तुलसीदास को हिंदी का सर्वश्रेष्ठ कवि किसने घोषित किया है? आचार्य राम हजारी प्रसाद द्विवेदी, राम मिश्र बंधु, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, कर्नल टाड। इस तरह से यहाँ पर जो सर्वश्रेष्ठ कवि की बात अगर आए तो तुरंत आप समझ लीजिए कि शुक्ल ने तुलसीदास को सर्वश्रेष्ठ कवि माना है। तो आचार्य शुक्ल आपका विकल्प सही होगा, श विकल्प सही होगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, तुलसीदास उच्च कोट के भक्त तो थे ही, वे ज्योतिष भी थे, ज्ञान के भी ज्ञाता थे, ज्योतिष ज्ञान के भी ज्ञाता थे, जो प्रकट करता है कि उनके निम्नलिखित ग्रंथ में क्या है? कवितावली, रामाज्ञा प्रश्न, वैराग्य संदीपनी, जानकी मंगल। किस ग्रंथ से उनके ज्योतिष ज्ञान की प्रामाणिकता मिलती है? तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं उनके ज्योतिष ज्ञान की प्रामाणिकता के लिए उनका रामाज्ञा प्रश्न ग्रंथ सर्वविदित है। रामाज्ञा प्रश्न, जब किसी प्रश्न का उत्तर आपको न मिले तो रामाज्ञा प्रश्न से उसका उत्तर पा सकते हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आज का जो है, रामचरितमानस और विनय पत्रिका के पश्चात महत्व की दृष्टि से तीसरे स्थान पर तुलसीदास की किस रचना को माना जाता है? सबसे पहले रामचरितमानस को महत्व दिया जाता है। इसके बाद राम के दरबार में भेजने वाली पुस्तिका रचना जो उन्होंने की थी, राम के दरबार में भेजने के लिए रचा था विनय पत्रिका। तो विनय पत्रिका के बाद तीसरे स्थान पर किस रचना को माना जाता है? चार विकल्प दिए गए हैं, रामलला नहछू, कवितावली, पार्वती मंगल, हनुमान बाहु। इस तरह से तीन रचनाएं जो दी गई हैं, चार रचनाएं दी गई हैं, इसमें से कवितावली को तीसरे स्थान पर रखा जाता है। तुलसीदास जी ने कवितावली लिखी है, उसको तीसरा स्थान दिया जाता है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास कृत अंतिम रचना है। अब तुलसीदास के द्वारा लिखी गई अंतिम रचना जो मानी जाती है, रामचरितमानस, दोहावली, विनय पत्रिका, हनुमान बाहु। इनकी अंतिम रचना जो मानी जाती है वह है हनुमान बाहु, जो अपनी बाहु पीड़ा को मुक्ति पाने के लिए, अपने बाहु पीड़ा को मुक्ति पाने के लिए इन्होंने लिखा था। ऐसा माना जाता है इस रचना के लिखने के बाद इनकी बाहु की पीड़ा खत्म हो गई थी और इन्हें बाहु पीड़ा से मुक्ति मिल गई थी। इसी तरह से अगला प्रश्न है, काहे न कान करो बिनती, तुलसी कलिकाल बिहाल की धो हैं। उक्त पंक्तियां तुलसीदास जी किस कृत से है? तो यह पंक्तियां जो तुलसीदास के किस कृत से है? कवितावली से, रामचरितमानस से, विनय पत्रिका से, दोहावली से। तो यह पंक्तियां जो लिखी गई हैं तुलसीदास की रचना कवितावली से है, जो तीसरे नंबर पे महत्वपूर्ण रचना है, कवितावली से ली गई है। अगला प्रश्न है, गिरा अर्थ जल बीच सम कहियत भिन्न न भिन्न, उक्ति में तुलसीदास जी ने प्रतिपादन किया है ब्रह्मा और जीव की एकता का, शब्दार्थ की अभिन्नता का, शैव और वैष्णव के समन्वय का, विभिन्न वर्गों के बीच असमानता का। तो गिरा जो यहाँ पर लिया है कि इसमें किस तुलसीदास जी ने उक्ति का प्रतिपादन किया है, उक्ति के प्रतिपादन ने क्या ही किया है कि शब्दार्थ की अभिन्नता का। गिरा अर्थ जल बीच सम गहियत भिन्न न भिन्न, यहाँ उन्होंने शब्दार्थ की अभिन्नता की बात की है, तो वह विकल्प आपका सही होगा। इसी तरह से आप अगले प्रश्न पर चल सकते हैं। अगला प्रश्न है, तुलसीदास जी के गुरु कौन थे? रामानंद, नरहरि बारहट, नरहरियानंद, राघवानंद। तो आपको सभी को पता होगा तुलसीदास जी के गुरु कौन थे। तो तुलसीदास जी के गुरु थे नरहरियानंद। नरहरियानंद स विकल्प आपका सही है।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, नरहरि बारहट कौन थे? राम भक्ति धारा के कवि, राम भक्ति धारा के कवि, कृष्ण भक्ति धारा के कवि, प्रेमाख्यान काव्य धारा के कवि, संत काव्य धारा के कवि। अब नरहरि मतलब बारहट, नरहरि बारहट की बात यहाँ की जा रही है तो नरहरि बारहट के बारे में जब भी पूछा जाए तुरंत आप बताएंगे राम भक्ति धारा के कवि माने जाते हैं, राम भक्ति धारा के श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। आ विकल्प आपका सही होगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। रामचरितमानस के पहले टीकाकार कौन हैं? नाभादास, रामचंद्र शुक्ल, केशवदास, रामचरण दास। तो रामचरितमानस के पहले कवि जो माने जाते हैं वह हैं कौन? नाभादास हैं, रामचंद्र शुक्ल हैं, केशवदास हैं, रामचरण दास हैं। तो यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने जो है पहले टीकाकार के रूप में प्रसिद्ध हैं रामचरण दास। अगला प्रश्न है, मध्ययुगीन राम काव्य परंपरा के अंतिम उल्लेखनीय कवि हैं नाभादास, प्राणचंद चौहान, ईश्वरदास, महाराज विश्वनाथ सिंह। मध्ययुगीन राम काव्य परंपरा के अंतिम उल्लेखनीय कवि जो माने जाते हैं वह हैं महाराजा विश्वनाथ सिंह। तो आपका द विकल्प सही होगा, द विकल्प सही है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन तुलसी परवर्ती राम भक्ति शाखा के कवि नहीं हैं? तुलसी परवर्ती राम भक्ति शाखा के कवि नहीं हैं। नाभादास, अग्रदास, कृपाराम, हृदय राम। तो चार विकल्प दिए गए हैं। चार विकल्प में से आपको एक विकल्प का चयन करना है। एक विकल्प क्या होगा? उस विकल्प का सही चुनाव करने के लिए आपको सही विकल्प पर जाना होगा कि निम्नलिखित में से तुलसी परवर्ती, परवर्ती तुलसी के जो कवि माने गए हैं वह कौन हैं? नाभादास, अग्रदास, कृपाराम, हृदय राम। तो सही विकल्प आपके सामने है। परवर्ती कवि माने गए तुलसी के परवर्ती कवि जो हैं वह है कृपाराम जी। वह है कौन? कृपाराम जी हैं। इसी तरह से अगला प्रश्न आपके सामने है। अगला प्रश्न है, मध्ययुगीन, मध्ययुगीन राम काव्य परंपरा के अंतिम उल्लेखनीय कवि हैं नाभादास, प्राणचंद चौहान, ईश्वरदास, महाराज विश्वनाथ सिंह। तो मध्ययुगीन है महाराज विश्वनाथ सिंह। फिर अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन तुलसी परवर्ती राम भक्त शाखा के कवि नहीं है? तो तुलसी परवर्ती राम भक्त शाखा के कवि नहीं है कृपा राम जी, कृपा राम जी नहीं है। इसी तरह से अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। अगला प्रश्न है, अग्रदास जी ने किस नाम से स्वयं को सीता जी की सखी के रूप में संबोधित किया है? सीता जी की सखी के रूप में किस नाम से संबोधित किया है अग्रदास जी ने? तो अग्रदास जी ने अग्र अली के नाम से सखी के रूप में संबोधित किया है। अग्र अली, अली माने सखी, अग्र मतलब अग्रदास, तो अग्र अली नाम से सीता जी के सखी के रूप में अपने आप को संबोधित किया है। इसी तरह से अगला प्रश्न है, वर्णाना वर्णनाम अर्थ संघानाम रसानाम छंदम सामपि। इस तरह से मंगलानाम न करतारो वंदे बाड़ी विनायको किस ग्रंथ में आया है? यह शब्द जो है, यह कथन किस ग्रंथ में आया है? यह कथन जो है सही विकल्प विनय पत्रिका, रामचरितमानस, गीतावली, दोहावली। तो सही विकल्प आपके सामने जो है रामचरितमानस में यह कथन कहा गया है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो आपके सामने आ गया है, रामानंद जी ने अपनी गुरु परंपरा का उल्लेख किस ग्रंथ में किया है? गुरु परंपरा का उल्लेख किस ग्रंथ में किया है रामानंद जी? वैष्णव मताब्द भास्कर में, जानकी मंगल में, गोसंकट में, श्री रामार्चन पद्धति में। तो यहाँ पर दो प्रश्न आपको मिल गए हैं। पहले तो उन्होंने अपनी गुरु परंपरा का वर्णन श्री रामार्चन पद्धति द विकल्प में किया है, द विकल्प सही होगा, श्री रामार्चन पद्धति में किया है। दूसरा प्रश्न यहाँ है कि रामानंद जी की पुस्तक क्या है? तो श्री रामार्चन पद्धति याद रखेंगे। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं, तुलसी चरित रचना किसकी है? तुलसी चरित रचना की बात जब की जाए तुरंत बताएंगे किसकी है। रघुवर दास की, नरहर दास की, बेनी माधव की, तुलसीदास की। तो यहाँ पर तुलसी चरित रचना जब पूछी जाए तुरंत बताएंगे रघुवर दास की रचना है। इसी तरह से अगला प्रश्न आज का है, भक्तमाल का रचना काल माना गया है। भक्तमाल का रचना काल जो माना गया है क्या है? 1550, 1530, 1596, 1600। तो सही विकल्प आपके सामने आ गया है, 1596 भक्तमाल की रचना का काल माना गया है। अगला प्रश्न है, सुरतीय नरतीय सब चाहती अस होए, सुरती नरती सब चाहत अस होए पंक्ति के रचनाकार हैं तुलसी, कबीर, अग्रदास, सूरदास। तो यह प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस तरह का प्रश्न पूछा जाता रहा है, तो आप इस प्रश्न का उत्तर सही से ध्यान से रख कर लगाएंगे। तो इस पंक्ति के रचनाकार हैं तुलसीदास। इस पंक्ति के रचनाकार कौन है? तुलसीदास जी हैं। अगला प्रश्न है, तुलसी जी ने रामचरितमानस की रचना किस पद्धति पर की है? गीता पद्धति पर, कविता सवैया पद्धति पर, दोहा चौपाई पद्धति पर, छप्पय पद्धति पर। तो तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना जो की है दोहा चौपाई पद्धति पर की है। दोहा दे दे करके चौपाइयाँ लिखी हैं, तो इनका पद्धति स विकल्प आपका सही होगा, स विकल्प। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। गीत पद्धति पर तुलसी ने कौन सी रचना लिखी है? गीत पद्धति पर, अब यहाँ गीत पद्धति की बात की जा रही है। जानकी मंगल लिखा है, विनय पत्रिका लिखा है, रामलला लच्छू लिखा है, रामचरित मानस लिखा है। तो यहाँ पर गीत पद्धति पर जो रचना तुलसीदास जी ने लिखी है वह है विनय पत्रिका। विनय पत्रिका गीत के रूप में लिखा है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। रीझ अपनी बूझ पर खीझ विचार विहीन, ते उपदेश न मानही मोह महोद अधिमीन। यह दोहा किसका है? तुलसी का है, कबीर का है, रहीम का है, रामानंद का है। तो रीझ जैसे ही आपको शब्द मिले रीझ, तो तुरंत आप समझ लेंगे यह दोहा तुलसी का है। तुलसी जी राम पर रीझ गए थे, इसलिए यह दोहा किसका है? तुलसी का है। तो आप विकल्प आप सही कर लेंगे, रीझ अपनी बूझ पर। इसी तरह से अगला प्रश्न है आज का, गोरख जगायो जोग भगत भगायो लोग किसकी पंक्ति है? गोरखनाथ की, कबीर की, सुंदरदास की, तुलसीदास की। तो गोरख जगायो जोग, जब यह पंक्ति आए गोरखनाथ के बारे में आए, जगायो जोग अब भगत भगायो लोग, तो इस तरह से जोग और लोग जब आ जाए तो तुरंत समझ लीजिए समन्वय की भावना किसने किया है? तुलसी ने। लोगों और जोग में समन्वय किया है तुलसी ने। तो द विकल्प आपका सही हो गया। इसी तरह से अगला प्रश्न है, तुलसीदास जी उत्तर भारत की समग्र जनता के हृदय मंदिर में पूर्ण प्रेम प्रतिष्ठा के साथ विराज रहे हैं। किसका कथन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी का, रामचंद्र शुक्ल का, डॉक्टर नगेंद्र का, रामविलास शर्मा का। तो तुलसीदास जी विराज रहे हैं, तो यह कथन किसका है? तो यह कथन रामचंद्र शुक्ल जी का है। किसका है? रामचंद्र शुक्ल जी का है। इसी तरह से अगला प्रश्न है, राम को रूप निहारत जानकी, कंगन के नग की परछाई। यह उस समय का वर्णन है जब प्रभु श्री राम स्वयंवर में जाते हैं और सीता जी मर्यादा बस उन्हें देख नहीं पाती हैं, तो मर्यादा में रहते हुए उन्होंने अपने हाथ में पहने हुए कंगन के नग में राम की प्रतिमूर्ति प्रतिमा को निहारती हैं और बड़े ही सरल तरीके से राम को देखती रहती हैं। तो उसी के लिए तुलसी ने लिखा था, राम को रूप निहारत जानकी, कंगन के नग की परिछाई। तो यहाँ पर यह पंक्ति तुलसी के ग्रंथ से ली गई है। अब यह पंक्ति जो है ली गई है तो आप इसको भी जान लें यह पंक्ति कहाँ से ली गई है। तो यह पंक्ति तुलसीदास द्वारा लिखी गई प्रमुखतया तीसरी रचना में, अर्थात कवितावली से ली गई है, कवितावली से। आप इस तरह से इस प्रश्न का उत्तर याद रखेंगे। इसी तरह से अगर इस प्रश्न को देखें तो इसमें रस की भी बड़ी अच्छी सुंदर छटा दिखती है कि दूल्हे श्री रघुबीर बने दुलही सिय सुंदर मंदिर माही। तो इस तरह से यहाँ श्रृंगार रस का अनुपम संदोर है जो गार्हस्थिक श्रृंगार के रूप में लिया गया है। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, वैराग्य संदीपनी किस कवि की रचना है? तुलसीदास की है, कबीर की है, वियोगी हर की है, रैदास की है। तो वैराग्य संदीपनी आप तुरंत रचना सुनते ही समझ गए होंगे। वैराग्य जीवन किसने बिताया? पत्नी से दुत्कार पाने के बाद वैरागी कौन बने? तुलसीदास जी। तो तुलसीदास जी यहाँ लिख लेंगे। इसी तरह से प्रश्नों को याद रखेंगे तो कभी भूलेंगे नहीं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, बरवे रामायण में कितने कांड और कितने छंद हैं? दो कांड सत्तर छंद, पांच कांड तीस छंद, सात कांड उनहत्तर छंद, नौ कांड। तो इस तरह से बरवे रामायण की जब बात की जाए तुरंत बताएंगे सात कांड उनहत्तर छंद। बरवे रामायण में कितने छंद हैं? सात कांड। रामचरितमानस की तरह सात कांड हैं और पृथ्वीराज रासों की तरह उनहत्तर समय के बजाय उनहत्तर छंद हैं। इस तरह से आप याद रखेंगे। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, तुलसी की दोहावली में कितने दोहे हैं?
बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, तुलसी की दोहावली में कितने दोहे हैं? तो तुलसी की दोहावली में दोहों की संख्या जो बताई गई है चार सौ तिहत्तर है, पाँच सौ बहत्तर है, पाँच सौ है, तीन सौ बहत्तर है। यहाँ सही विकल्प आपके सामने आ गया है, पाँच सौ बहत्तर है। तो साथियों, आज की यह प्रश्नोत्तरी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों में वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं और वीडियो को लाइक करना ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें और कमेंट भी करें कि आपको इसी तरह से और किस किस विषय पर वीडियो चाहिए। आज यहीं तक। जय हिंद, जय भारत।